हाय फ्रेंड्स, आज हम वृद्धि और विकास में अंतर जानेंगे, यानी कि difference between growth and development. इससे कई सारे क्वेश्चन यूपी टेट में, सी टेट में और जो है यूजीसी नेट के पहले पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे जितने भी वीडियोस अपलोड हों आपको उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे, आपको जो है वीडियो का लिंक ना ढूंढना पड़े, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें वीडियो को, शेयर करें, शेयर करके व्हाट्सएप फेसबुक पे जो है हर उस व्यक्ति तक पहुंचाएँ जो टेट सी टेट नेट का एग्ज़ाम देने जा रहा है, ताकि वो भी इसका लाभ ले सके। ठीक है दोस्तों, हम शुरू करते हैं वृद्धि और विकास में अंतर, ठीक है। तो वृद्धि जो होती है यानी कि ग्रोथ की प्रक्रिया ऐसी प्रक्रिया है जो जीवन भर न चलकर एक निश्चित आयु तक ही जारी रहती है, जैसा मैंने पिछले वीडियोस में बताया था आपको। इसके बाद शारीरिक वृद्धि रुक जाती है। शारीरिक परिपक्वता परिपक्वता ग्रहण करने के पश्चात वृद्धि जो है वो रुक जाती है। जैसे कि हमारा जो शरीर है उसकी ग्रोथ जो होती है लिमिटेड होती है, एक निश्चित एज तक जो है शरीर में ग्रोथ होती है, उसके बाद जो है ग्रोथ जो है रुक जाती है, ठीक है। और विकास जो है तो विकास की प्रक्रिया निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। विकास जो है वो हमेशा चलता रहेगा जीवन भर, यानी कि जो है डेवलपमेंट जो होगा वो लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है, ठीक है, जो जीवन भर चलता रहेगा। शारीरिक परिपक्वता ग्रहण करने के बाद भी जो विकास की प्रक्रिया है वो जारी रहती है, यानी कि आपका शरीर जो है लंबाई जो है बढ़ गई, हर चीज़ जो है मैच्योरेशन हो गया बॉडी का, फिर भी जो उसके बाद भी जो है डेवलपमेंट कुछ ना कुछ चलता रहेगा शरीर में। अगला ऑप्शन है, अगला नंबर है, डिफरेंस है, वृद्धि के साथ यह आवश्यक नहीं है कि विकास भी हो, ठीक है। अगर आपके साथ वृद्धि, आपके शरीर में वृद्धि हो रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि जो है आपका विकास हो रहा है आपके शरीर का, ठीक है। जैसे यदि कोई बालक मोटा हो जाता है तो उसके मोटापे के कारण उसकी कार्यकुशलता का विकास नहीं हो सकता है, इसलिए वृद्धि विकास को साथ लेकर नहीं चलती है, ठीक है। तो जैसे कि कोई छोटा बालक आपने देखा होगा बहुत ही मोटा हो जाता है, ठीक है, यानी कि उसके शरीर में जो है शरीर का विकास जो है बहुत तेज़ी से हो गया, ठीक है। जो दस साल का बच्चा है वो इतना मोटा हो गया कि जो है इतना विकसित हो गया है कि वो जो है पूरा मैच्योर लगता है, लगभग पंद्रह से बीस साल का, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ समझाई जा रही है कि उस बच्चे की मोटापे के कारण उसकी कार्यकुशलता का विकास जो है नहीं हो सकता है, ठीक है, इसलिए वृद्धि विकास को साथ लेकर नहीं चलती है। विकास भी वृद्धि के बिना नहीं हो सकता है, यानी कि जो डेवलपमेंट है वो बिना वृद्धि या बिना ग्रोथ के नहीं हो सकता है। जैसे बहुत से बालक जो हैं शारीर शारीरिक रूप से नहीं बढ़ते हैं, परंतु मानसिक, सामाजिक और संवेगात्मक रूप से अधिक मैच्योर दिखाई देते हैं, ठीक है। ये सारे एग्जाम्पल आपको देखने में मिले होंगे।
अगला अंतर है, वृद्धि की प्रक्रिया को विकास की संपूर्ण प्रक्रिया का एक चरण कहा जाता है, ठीक है। इसलिए वृद्धि शब्द बहुत विस्तृत न होकर सीमित अभिप्राय लाए हुए, ठीक है। यानी कि जो वृद्धि है वो डेवलपमेंट का ही एक पार्ट है, यानी विकास का जो है एक भाग है वृद्धि। विकास शब्द स्वयं में ही बहुत विस्तृत शब्द है। वृद्धि इस प्रक्रिया को ही उप प्रक्रिया कही जा सकती है। जो वृद्धि की प्रक्रिया होती है वो इसकी एक उप प्रक्रिया होती है, किसकी? विकास की, ठीक है। इस प्रक्रिया में सभी प्रकार की उन्नति सम्मिलित होती है, यानी कि आपका जो है फिजिकली, मेंटली, मतलब जो है कहा जाए तो हर तरफ से आपके शरीर का मतलब चहुमुखी विकास हो, ठीक है, तो उसको हम जो है डेवलपमेंट में रखेंगे। अगला अंतर है, वृद्धि शब्द का प्रयोग प्रायः परिणाम अथवा मात्रा में परिवर्तन हेतु किया जाता है, अर्थात व्यक्ति की लंबाई, भार, आकार, शरीर आदि में वृद्धि के अंतर्गत चर्चा की जाती है, ठीक है। तो वृद्धि शब्द जो होता है आपके शरीर के जो है मतलब लंबाई में या फिर आपके भार में कोई वृद्धि हो गई है तो उसको जो है वृद्धि में काउंट करते हैं। लंबाई का बढ़ना या फिर जो है वेट बढ़ना, तो ये सब वृद्धि में आता है। तो वहीं डेवलपमेंट डेवलपमेंट की बात करें यानी विकास की बात करें तो विकास शब्द केवल मात्रा अथवा परिमाण से संबंधित परिवर्तनों हेतु प्रयोग किया जाता है, ठीक है। बल्कि यह बालक के व्यक्तित्व के सभी पक्षों में उन्नति के लिए प्रयुक्त होता है, अर्थात इसमें परिणात्मक, परिमाणात्मक तथा गुणात्मक पक्ष सम्मिलित होते हैं। अगला अंतर है, वृद्धि शब्द शरीर के किसी भी एक पक्ष में होने वाले परिवर्तनों को प्रदर्शित करता है और विकास जो है, विकास शब्द व्यक्ति के व्यक्तित्व में संपूर्ण परिवर्तनों को संयुक्त रूप से प्रदर्शित करता है। अगला अंतर है, वृद्धि की प्रक्रिया के अंतर्गत होने वाले परिवर्तनों को स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है, इन्हें मापा और तौला भी जा सकता है, यानी कि आपके शरीर में वृद्धि हो रही है, यानी जैसे कि आपका वेट बढ़ रहा है तो उसको हम तौल सकते हैं, लंबाई बढ़ रही है तो उसको नाप सकते हैं, ठीक है। तो बालक की लंबाई, भार आदि जो है इसके एग्जाम्पल हैं इसकी वृद्धि के। और विकास की बात करें तो विकास गुणात्मक पक्ष होने के कारण जो है दृष्टिगत नहीं हो सकता है, परंतु इन्हें महसूस किया जा सकता है। जैसे कि आपके शरीर में डेवलपमेंट हो रहा है तो उसको महसूस कर सकते हैं हम, ऐसा हम व्यक्ति के व्यवहार में आए परिवर्तनों के निरीक्षण द्वारा कर सकते हैं, ठीक है। विकास को हम किसी मापन द्वारा माप अथवा तोल नहीं सकते हैं, जिस प्रकार वृद्धि में किया जाता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपका जो है नेचर जो है परिवर्तित हो रहा है, ठीक है, आप एजुकेटेड जैसे जैसे एजुकेटेड हो जाते हैं तो आपके जो है व्यवहार में परिवर्तन होते जाता है, तो आपको कहते हैं कि इनका दिमाग जो है डेवलप होते जा रहा है, तो आप उसको जो है माप नहीं सकते हैं, ठीक है, उसका कोई मेजरमेंट नहीं है। हाँ, एक तरीका है जैसे कि हमने बताया था अपने एक वीडियोज़ में, आईक्यू से, ठीक है, इंटेलिजेंस कोटेंट से, ठीक है, यानी कि बुद्धि लब्धता से, तो वो भी उतना कारगर नहीं है, मतलब इस परिप्रेक्ष्य में कहा जाए तो, क्योंकि एग्जैक्ट किसके बारे में पता लगाना वो संभव है नहीं। एक अनुमान लगाते हैं कि इस बच्चे की बुद्धि लब्धि जो है इतनी हो सकती है, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं समाप्त होता है। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करके जो है व्हाट्सएप फेसबुक पे शेयर करके टेट, सी टेट और नेट के छात्रों तक पहुंचाएं। ओके, धन्यवाद।